दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे भिन्न को प्रतिशत में कैसे बदलें, यानी बटे वाली संख्या को हम प्रतिशत में कैसे बदलते हैं। तो वीडियो को अंत तक की ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमें क्या दे रखे हैं, भिन्न दे रखे हैं, ठीक है। ये सब क्या है, हमारे भिन्न हैं। तो इनको हमें क्या करना है, प्रतिशत वाली संख्या में, यानी जो इस रूप में संख्या होती है उसमें बदलना है। तो कैसे बदलेंगे इसको, तो यहाँ पर हम इसका सॉल्यूशन लिख देते हैं और ये संख्या हम उतार लेते हैं, ये भिन्न उतार लिया हमने। अब जब भी आपको भिन्न को प्रतिशत में बदलना हो दोस्तों, कुछ नहीं करना आपको, कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ ये जो भिन्न है इनमें आपको क्या करना है, सौ से गुणा करा देना है। क्या करना है, सौ से गुणा करा देना है। अब सौ से जैसे ही गुणा कराएंगे तो क्या होगा दोस्तों हमारा, इसको सॉल्व कर लेंगे और तो क्या हो जाएगा अपना, दो एक कम दो, दो पंजे दस, और ये वाला ज़ीरो यहाँ पर आ जाएगा। तो कितना आ जाएगा दोस्तों, पचास प्रतिशत हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। अब इसी तरीके से इसको देखिए कैसे बदलेंगे। यहाँ पर सॉल्यूशन लिख देते हैं दोस्तों और इस वाले भिन्न को उतार लेते हैं। अब इसको हमें क्या करना है, प्रतिशत में बदलना है। तो कुछ नहीं करना है दोस्तों आपको, इसमें सौ से गुणा करा दीजिए आप। अब इसको सॉल्व कर लीजिए। देखिए पाँच से हमारा सौ कट जाता है, तो देखिए पाँच इक्कम पाँच, पाँच दूनी दस, और ये वाला ज़ीरो हमारा यहाँ पर उतर आएगा और इसका गुणा करा दीजिए, तीन गुणा बीस हमारा कितना आ जाएगा, साठ आ जाएगा। तो साठ प्रतिशत हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। अब इसी तरीके से बढ़ेंगे थोड़े जो मिक्स्ड fraction होते हैं, यानी जो मिश्रित भिन्न होते हैं, उनको हम कैसे बदलते हैं प्रतिशत में, चलिए देखते हैं। यहाँ पर सॉल्यूशन उतार देते हैं। पहले तो हम क्या करेंगे, इसको सामान्य भिन्न में बदल लेंगे। अब सामान्य भिन्न में बदलने के लिए क्या करते हैं, हम नीचे वाली संख्या को बीच वाली से गुणा करते हैं, ठीक है। फिर जो आता है नंबर उसको क्या करते हैं, उसमें प्लस कर देते हैं ऊपर वाले से। तो ये कितना हो जाएगा, दो इक्कम दो, ठीक है, और दो इक्कम दो और दो को प्लस कर देंगे एक से, तो कितना आ जाएगा हमारा तीन। तो तीन को हमने ऊपर लिख दिया और जो नीचे संख्या है उसको वैसे ही उतार देंगे। तो ये हमने इसको बदल दिया है हमने सामान्य भिन्न में। अब वही काम करेंगे, सामान्य भिन्न में बदल दिया है, अब इसको गुणा करा दीजिए इसमें सौ से। अब सौ से जैसे ही गुणा कराएंगे ये प्रतिशत में बदल जाएगा। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, दो इक्कम दो, दो पंजे दस, ये वाला ज़ीरो यहाँ पर आ जाएगा। तो कितना आ गया दोस्तों हमारा आंसर, पाँच तिहाई पंद्रह, यानी एक सौ पचास प्रतिशत, ठीक है। अब इसको देखिए, इसको भी कैसे सॉल्व करेंगे। पहले तो हम इसको बदल लेते हैं सामान्य भिन्न में, तो टू थ्री या सिक्स, ती, तीन दूनी छः हो गया दोस्तों, ठीक है। यहाँ से गुणा कराया और जो छः आया है उसको क्या करेंगे, इसमें ऐड कर देंगे। छः एक कितना हो गया हमारा, सात हो गया। सात को यहाँ पे लिखेंगे, जो नीचे वाली संख्या है उसको वैसे का वैसे ही यहाँ पर उतार देंगे। अब इसमें करना क्या है, हमको सौ से गुणा कर देना है। सौ से गुणा कर दिया हमने। अब इसको और सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए तीन इक्कम तीन होता है हमारा और तीन तिहाई नौ होता है, ठीक है। और तीन तिहाई नौ होता है, एक इसके पास चला गया, ज़ीरो बन गया हमारा दस, फिर से तीन तिहाई नौ, फिर पॉइंट लगाएंगे, फिर थ्री आएगा, फिर थ्री आएगा, ठीक है। जब इसको आप भाग करेंगे तो ये हमारा इतना ही आएगा, तैंतीस दशमलव तैंतीस, ठीक है। अब बाकी क्या करिए, आप सात को गुणा करा दीजिए आप तैंतीस दशमलव तैंतीस से। जब आप सात का गुणा कराएंगे तैंतीस दशमलव तैंतीस से तो हमारा मिल जाएगा हमको दो सौ तैंतीस दशमलव इकतीस। तो ये हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों, आंसर आ जाएगा प्रतिशत में। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, आपको भिन्न को प्रतिशत में बदलना आ गया होगा, यानी बटे वाली संख्या को प्रतिशत में बदलना आ गया होगा। तो अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए और ऐसी और भी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक की जय हिंद।